Friends, welcome to my channel. देखिए, आज मैं आपके लिए ये वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये जो छोटे छोटे से फ्लावर से आते हैं, बहुत ही सुंदर सा लगता है ये हमारा डिज़ाइन। इसे हम लेडीज़ के cardigan में डाल सकते हैं और jacket में डाल सकते हैं। बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा हमारा ये डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो हमारा डिज़ाइन है, ये हमारा टेन टेन के मल्टीपल करके लास्ट में हमारे छः फंदे होने चाहिए। तो ये हमारा डिज़ाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप अपना बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर बनाने के बाद उल्टी सिलाई में आप अपने फंदे बढ़ा लीजिए। सीधी साइड से हमारा ये डिज़ाइन शुरू होता है। तो देखिए, मैं जो यहाँ से ये जो पहली सिलाई बनाई है, मैं यहाँ से आपको बनाना बताऊँगी। तो देखिए, पहली सिलाई हमारी सीधी साइड से है, तो पूरी सिलाई को हम सीधा सीधा बना लेंगे। सारे फंदे हम सीधे सीधे ही बनाएंगे। देखिए, इस तरह से सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब आज इसकी दूसरी सिलाई पे, और ये हमारा रॉन्ग साइड है, तो रॉन्ग साइड से हमारी उल्टी उल्टी ही बनेगी। दूसरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लीजिए। इस तरह से उल्टा उल्टा बना लीजिए। तो देखिए, दो सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आज ये तीसरी सिलाई पे, और ये हमारा सीधी साइड है, तो तीसरी सिलाई भी हमने पहले की तरह ही बनानी है। पूरी सिलाई को हम सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, इस तरह से सीधा सीधा बना लीजिए। अब आज इसकी चौथी सिलाई पे, ये हमारा रॉन्ग साइड है, तो रॉन्ग साइड से भी हम उल्टा उल्टा बना लेंगे। इस तरह से पूरा उल्टा उल्टा बना लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। दो सिलाइयाँ और हम इसी तरह से बनाएंगे। सीधी साइड से सीधी सीधी बना लेंगे और उल्टी साइड साइड से हम उल्टी उल्टी बना लेंगे। तो टोटल की हमारी ये छः सिलाइयाँ बनेंगी, जो कि तीन सीधी बनेंगी और तीन हमारी उल्टी बनेंगी। तो ये दो सिलाइयाँ और बना लेते हैं। ये देखिए, पांचवी सिलाई हमारी सीधी सीधी बनेगी, छठी सिलाई हमारी उल्टी उल्टी बनेगी। तो ये मैं बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आज इसकी सातवें सिलाई पे, तो इसमें ध्यान दीजिएगा, शुरू के पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो देखिए पांच फंदे हमने सीधे बना दिए। अब एक और ये दो, दो फंदे इन दोनों फंदों को छोड़ के ये देखिए ये जो हमारा यहाँ से है, ये देखिए ध्यान से देख लीजिए, एक दो और ये तीन, जो हमारा ये तीसरा होल है इन दोनों फंदों को छोड़ के जो इनका बीच वाला है हिस्सा है यहाँ पे जो हमारा एक दो और ये तीसरा होल है, यहाँ से हमने इस तरह से इस होल में से सिलाई को लेना है और पीछे से एक लंबी लूपी की टाइप में ये देखिए इस तरह से एक फंदा लंबा बना लेना है। इस तरह से लंबा फंदा बना लेंगे, इसको ज़्यादा लूज भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा टाइट भी नहीं करेंगे। उसके बाद एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। देखिए फिर से हम यहाँ से एक लूपी और निकालेंगे, लंबा फंदा निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमारे दो फंदे हो गए लंबे। फिर एक फंदा और सीधा बना लेंगे। फिर से हम एक फंदा और यहीं से होल में से ही निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से लंबा बना लेंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे। फिर हम एक बार और निकालेंगे। ये देखिए ये हमारा चौथा फंदा है होल में से। फिर एक और सीधा फंदा बना लेंगे, फिर से यहीं से निकालेंगे। देखिए होल में से ही ये टोटल हमने छः बार करना है। ये देखिए तो हमने पांच बार कर दिया है, एक बार और करेंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए अब हम पांच फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बना दिए हैं। फिर से हमने यहाँ पे देखिए बना लेना है इसी तरह से। तो देखिए ये दो फंदे हम छोड़ देंगे और यहाँ से बिल्कुल यहाँ से इसके एक दो और ये तीस, तीसरा जो होल है यहाँ से हम एक लंबी लूपी बनाकर लेके आएंगे इस तरह से। ये देखिए फिर एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। फिर से इसमें से एक लंबी लूपी निकालेंगे इस तरह से, फिर एक फंदा सीधा। इस तरह से हमने इसमें से छः फंदे बना लेने हैं। ये देखिए ये हमारा तीसरा फंदा है। एक बार फिर सीधा बनाएंगे, फिर से हम इसमें बनाएंगे, ये हमारा चौथा फंदा है। फिर हम एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर वापस से ही इस होल में से एक बार और बनाएंगे। ये हमारा पांचवा है। ये देखिए फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर ये हमारा लास्ट छठा फंदा।
इसको भी इस तरह से निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये छः बार इस होल में से बनेगा। फिर से हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, इस तरह से। फिर से ये देखिए दो फंदे, इन दो फंदों को छोड़ के यहाँ से इसके बिल्कुल ये देखिए यहाँ से हमने ये तीसरा होल है, एक, दो और ये तीन, तीसरे होल में से इस तरह से सिलाई को लेना है और लंबा फंदा इस तरह से बना लेना है। फिर एक फंदा सीधा, फिर से ही हम दूसरा फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर से वापस से यहीं से होल में से बनाएंगे। ये हमारा तीसरा फंदा है और ये सीधा फंदा है। इस तरह से हम इस होल में से छः फंदे लंबे जो है वो निकालेंगे। देखिए चार फंदे हो गए, ये पाँच, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे। ये हमारा छठा फंदा है जो होल में से निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से छः बार हमने होल में से निकाल लिया है। अब हम एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, फिर ये पांच फंदे और हम सीधे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमारे ये सातवीं सिलाई बनेगी। तो देखिए अब आ गए हम अपने आठवीं सिलाई पे। तो पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए हमारे ये जो हमने जोड़े में बनाए थे, अब देखिए धागे को हम पीछे कर लेंगे और ये हम सीधे फंदे बनाएंगे। तो सीधे से में हमने दो फंदों का एक करना है। ये देखिए ये हमारे जोड़े में भी दिख जाते हैं, तो ये हमने सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो फंदों का एक किया, दो, फिर से दो फंदों का एक करेंगे, तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः। ये देखिए इस तरह से जोड़े में हम छः फंदे बना दिए हैं। अब वापस से चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे कर लेंगे और ये देखिए यहाँ पे हम हमारे जो फंदे हैं इनको हमने जोड़े में बनाना है। तो दो फंदों का एक करेंगे सीधे में, ये देखिए इस तरह से। फिर से हम दो फंदों का एक करेंगे, फिर से दो फंदों का एक करेंगे। ये जोड़े में ही दिख जाते हैं हमारे फंदे, ये देखिए आराम से बन जाते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमने छः बार सीधे फंदे दो का एक कर दिया है। वापस से धागा आगे कर लेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे, यहाँ पे फिर से हमने दो फंदों का एक करना है जोड़े में ही। देखिए छः बार करना है ये, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए छः बार हमने कर दिया है। अब लास्ट के हमारे पांच फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। तो इस तरह से हमारे ये छोटे छोटे से फ्लावर जो है वो बनकर आ जाते हैं। देखिए इस तरह से। अब हमने इसी तरह से जहाँ ये हमने छः सिलाइयाँ जो है वो तीन सीधी और तीन उल्टी बनाई थी, इसी तरह से हम यहाँ पे भी और बना लेंगे। अब सीधी साइड से सीधा बनाएंगे और उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो तीन सिलाइयाँ सीधी आएंगी, तीन सिलाइयाँ हमारी उल्टी बनेंगी। टोटल की छः सिलाइयाँ और हम इसी तरह से बना लेंगे। सातवीं सिलाई पे हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। डिज़ाइन हमारा इसी तरह से डलेगा, सिर्फ हमने डिज़ाइन को ट्विस्ट करना है, वो मैं आपको बताऊंगी। तो ये छः सिलाइयाँ फ्रेंड्स आप बना लीजिए, मैं भी ये बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे छः सिलाइयाँ बना दी हैं, तीन उल्टी और तीन सीधी। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने ये जो हमारे छोटे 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 से फ्लावर है, ये डिज़ाइन है जो है, इसका हमने ट्विस्ट करना है। तो ये जो हमारा बीच का हिस्सा है, यहाँ पे हमारा ये डिज़ाइन आएगा। तो देखिए पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये देखिए पांच फंदे ये और सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। एक फंदा और बनाएंगे तो ये हमारा बीच आ गया है। ये देखिए इस तरह से ये हमारा बीच हो जाएगा। तो ये देखिए एक और ये दो, दो फंदे छोड़ने के बाद यहाँ से एक, दो और ये तीन, तीसरा जो होल है यहाँ से हम सिलाई को लेंगे और एक लंबी लूपी इस तरह से बना लेंगे। फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर वापस से ही एक लंबी लूपी बनाएंगे, लंबा फंदा, एक बार सीधा फंदा बना लेंगे। इस तरह से हमने ये छः फंदे बनाने हैं। इसमें से लंबा फंदा ये देखिए तीन बार हो गया, ये चार, ये पाँच, एक सीधा फंदा और ये लास्ट का हमारा छः फंदा।
तो देखिए इस तरह से हमने छः फंदे बना लिए, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हमने सीधे बना दिए। इन दो फंदों को छोड़ के ये हमारा जो बीच का हिस्सा है, एक, दो और ये तीन, तीसरे होल में से वापस से हम डिजाइन को बनाएंगे। लंबा फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, फिर एक बार और दो, फिर एक एक फंदा सीधा, फिर एक बार और बनाएंगे। ऐसे करते करते हमने तीन बार बनाना है। तो तीन बार हमारा हो गया, तीन बार और हम बना लेंगे। ये चौथा, फिर एक फंदा सीधा, ये हमारा पांचवा, फिर एक फंदा सीधा और ये हमारा लास्ट का छठा फंदा। इस तरह से फिर एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। अब ये जितने फंदे हमारे इनको सीधा सीधा बना लेंगे। बहुत ही इजी हमारा ये डिज़ाइन है। तो देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, आठ फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब धागे को हम पीछे कर लेंगे। अब देखिए, तो ये देखिए धागा हमने पीछे कर लिया है और यहाँ पे हम दो फंदों का एक करेंगे, जो कि हमने छः बार करना है। ये देखिए दो का एक किया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार, पाँच और ये छः। ये हमने सीधे बनाने हैं। धागे को आगे कर लेना है। एक, दो, तीन और ये चार, ये पाँच, पाँच फंदे हमने उल्टे बना लिए। धागे को पीछे कर लेंगे और अब देखिए यहाँ पे हम दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी साइड करेंगे, बाकी सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बना लेंगे। दो ही सिलाई का हमारा ये डिज़ाइन है, बहुत ही इजी। बीच की तो हमारी छः सिलाइयाँ उल्टी सीधी ही बनेंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये डिज़ाइन को ट्विस्ट कर दिया है। तो इस तरह से हमारा डिज़ाइन जो है वो बनाता बनता हुआ नजर आएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप बनाते जाएंगे आठ आठ सिलाइयाँ, तो इस तरह से कुछ हमारा डिज़ाइन जो है वो बनता हुआ नजर आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर डिज़ाइन बनकर आया हमारा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.